नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चले जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। प्रधानमंत्री Narendra Modi सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और Jammu and Kashmir के उपराज्यपाल से करेंगे बातचीत। covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच आज एक बार फिर से प्रधानमंत्री Narendra Modi पंद्रह राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ और Jammu and Kashmir के उपराज्यपाल के साथ बैठक करने वाले हैं, जिसमें covid-19 से सबसे ज्यादा प्रभावित Delhi, महाराष्ट्र और गुजरात के मुख्यमंत्री भी हिस्सा लेंगे। आपको बता दें, इससे पहले प्रधानमंत्री Narendra Modi ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक कई बार की है, जहां पर सभी राज्यों से covid-19 के इस माहौल में बंद के नियमों में मिल रही छूट, साथ ही इसके रोकथाम के लिए जरूरी प्रयासों पर विचार विमर्श किया गया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दिए साफ संकेत, नहीं बढ़ेगा लॉकडाउन। देश में covid-19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। भारत में प्रभावितों की संख्या कुल मिलाकर तीन लाख तैंतालीस हजार इक्यानवे हो गई है, जिसमें से ग्यारह हजार से ज्यादा व्यक्तियों की जान भी जा चुकी है। वहीं देश में बढ़ते covid-19 संक्रमण को देखते हुए आए दिन यह अटकलें सुनने में मिल जाती हैं कि शायद प्रधानमंत्री Narendra Modi एक बार फिर से लॉकडाउन को आगे बढ़ा सकते हैं। मगर अब प्रधानमंत्री Narendra Modi ने सोलह और सत्रह जून को मुख्यमंत्रियों के साथ की गई मैराथन बैठक में यह साफ संकेत दे दिया है कि किसी भी हाल में बंद की अवधि को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। उन्होंने संकेत दिया है कि देश में बंद नहीं बढ़ाई जाएगी और छूट का दायरा और ज्यादा बढ़ाया जाएगा। IIT Hyderabad ने बनाई चमत्कारी घड़ी। जब से covid-19 के मामले में बढ़ोतरी हुई है, तब से अलग अलग संस्थानों में भी नए नए आविष्कार किए जा रहे हैं। कभी सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करवाने के लिए रोबोट बनाने की प्रक्रिया में तेजी देखी गई है, तो कभी डॉक्टरों तक सारी जानकारी पहुंचाने के लिए अनोखी घड़ी का आविष्कार किया गया है। यही हुआ है IIT Hyderabad में, जहां पर डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों को covid-19 से दूर रखने के लिए उपाय ढूंढ लिया गया है, जहां एक ऐसी घड़ी का आविष्कार किया गया है जो कि covid-19 मरीज के दूसरे पैरामीटर की जानकारी डॉक्टर तक पहुंचा देती है और डॉक्टर को मरीज के नजदीक आने की जरूरत नहीं पड़ती है, जिसका नाम नेमो केयर रक्षा प्लस रखा गया है। यह एक स्टार्टअप कंपनी का नाम है और रक्षा प्लस उपकरण है जो हाथ में बांधने वाली घड़ी के आकार से कुछ कम होता है। इसकी मदद से प्रभावित मरीजों के शरीर के ऑक्सीजन सैचुरेशन लेवल को मरीज के नजदीक जाए बिना लगातार मॉनिटर किया जा सकता है। अब कश्मीर के सेब की खेती होगी पूरे देश में। कश्मीर और हिमाचल प्रदेश की सेब सिर्फ कश्मीर और हिमाचल प्रदेश तक ही सीमित नहीं रहेगी, बल्कि इसकी खेती पूरे देश में की जा सकेगी। खबरों की माने तो सेब की पैदावार पैंतालीस से छियालीस डिग्री तापमान में जम्मू के कंडी बेल्ट में होने लगी है। वैज्ञानिकों द्वारा तैयार की गई सेब के नए पौधे को एच आर एम एन निन्यानवे नाम दिया गया है। साइंटिस्ट का दावा है कि यह सेब ऐसे किस्म का है जो कि देश के किसी भी हिस्से की मिट्टी में पचास डिग्री तक के तापमान में उगाई जा सकती है, जिसके बाद अब सेब के लिए कश्मीर और हिमाचल प्रदेश की सर्द वादियों का इंतजार नहीं करना होगा, बल्कि देश के अन्य हिस्सों में भी इसकी पैदावार भारी मात्रा में किया जा सकेगा। खबरों की माने तो सांबा जिले के गांव के साहिब बंदगी आश्रम के बाग बगीचे में भारी मात्रा में सेब की स्टेशन की पैदावार हो रही है। हैरान करने वाली बात यह है कि जहां कश्मीर में मात्र बीस डिग्री तापमान पर सेब की पैदावार होती है, वहीं जम्मू में यह पैदावार पैंतालीस डिग्री तापमान पर हो रही है, जहां पर अब तक पाँच सौ से ज्यादा सेब के पेड़ लगाए जा चुके हैं। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बिहार में जरूरत के हिसाब से सड़क और बाईपास बनाने का किया ऐलान। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने सभी शहरों साथ ही साथ समूचे बिहार में जरूरत के हिसाब से बाईपास और सड़क पर पुल का निर्माण करवाने का फैसला सुनाया है, ताकि आसानी से शहरों में आवागमन की सुविधा मुहैया कराई जा सके। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि किस शहर में किस तरह के काम की आवश्यकता है, इसका आकलन करने का निर्देश सभी पदाधिकारियों को दे दिया गया है। अगली बार सरकार में आएंगे तो हर खेत में पानी भी दिया जाएगा, साथ ही सड़क निर्माण पर भी खास ध्यान दिया जाएगा। इतना ही नहीं, उन्होंने बीते दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पूर्वी चंपारण के केसरिया में गंडक नदी पर बने सत्तर घाट पुल का भी उद्घाटन किया था। इतना ही नहीं, सासाराम बाईपास फेज वन का शिलान्यास भी किया गया है, जिसके निर्माण के बाद जाम से राहत मिलने की उम्मीद जताई गई है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने देश में 50 प्रतिशत रिकवरी रेट होने का किया दावा। जहां एक तरफ covid-19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ भारत में रिकवरी रेट में भी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। इसी क्रम में बीते दिन प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी मुख्यमंत्रियों के साथ covid-19 की बैठक के दौरान अनलॉक वन और रणनीति को लेकर की जा रही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान कहा कि covid-19 का रिकवरी रेट पचास प्रतिशत से अधिक है और धीरे धीरे covid-19 में और भी ज्यादा सुधार हो रहा है। उन्होंने आगे यह भी कहा कि हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना होगा कि हम कितना रोक पाएंगे और उतनी ही तेजी से हमारी अर्थव्यवस्था को बढ़ोतरी मिलेगी, उतने ही रोजगार के अवसर भी खुलते जाएंगे। आपको बता दें, जितनी तेजी से भारत में covid-19 के मामले में बढ़ोतरी देखी जा रही है, उतनी ही तेजी से ठीक होने वालों का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है। अब तक भारत में कुल मिलाकर एक लाख इक्यासी हजार से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं। भारत चीन के बीच उत्पन्न हुए माहौल पर अमेरिका विदेश विभाग की भी है नजर। भारत चीन के बीच बीते दिन से गलवान रिवर फ्रंट पर रस्साकसी का माहौल देखने को मिल रहा है और जिस वजह से भारतीय सेना ने बीस जवानों की जान जाने की भी खबर सामने आई है, जिसके बाद भारतीय सेना ने सभी जवानों के जाने पर अपनी संवेदना व्यक्त की है। वहीं भारत और चीन के बीच हो रहे उठापटक पर अमेरिकी मीडिया की भी नजर है। अमेरिका ने कहा है कि भारत और चीन दोनों ही इस मुद्दे को खत्म करना चाहते हैं और हमें स्थिति के शांतिपूर्ण हल का समर्थन करना है। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान भी नजर बनाए हुए है। पाकिस्तानी विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाक एलएसी पर भारत की गतिविधियों पर नजर रख रहा है। एक दिन पहले ही पाकिस्तान की सेना के टॉप कमांडो ने खुफिया एजेंसी आईएसआई के दफ्तर में भारत के साथ चल रहे तनाव पर चर्चा की है। सिर्फ बाहरी देश ही नहीं बल्कि भारत में भी विरोधाभास साफ साफ देखने को मिल रहा है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने भी प्रधानमंत्री Narendra Modi की चुप्पी पर सवाल उठाया है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि आखिर क्यों प्रधानमंत्री Narendra Modi इस मसले पर चुप है, आखिर क्या वजह है कि वो बहुत कम सामने आ रहे हैं, हमें पता होना चाहिए कि आखिर क्या हो रहा है। Sushant Singh Rajput के पिता ने पुलिस के सामने दिया अहम बयान। रविवार का दिन बॉलीवुड इंडस्ट्री के लिए बेहद ही दुख भरा साबित हुआ था, क्योंकि यही वो दिन था जब Sushant Singh Rajput ने किसी परेशानी की वजह से अपनी जान ले ली थी, जिसके बाद अब उनके अंतिम संस्कार के बाद अब जाकर के उनके पिता ने अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने पुलिस को बताया है कि सुशांत इंडस्ट्री में बन रहे हालातों से परेशान थे और यह बात खुद सुशांत ने उन्हें बताई थी। पिछले कुछ महीने से दो तीन बार से सुशांत ने मुझसे कहा था कि फिल्म इंडस्ट्री में चल रहे टेंशन की वजह से बहुत ज्यादा लो महसूस करता हूं। वहीं जब पिता ने सुशांत से उनकी परेशानी के बारे में और जानकारी लेने की कोशिश की तो सुशांत ने कहा कि वह इस दौर से बाहर खुद ही निकल आएंगे और जल्द ही सब कुछ ठीक हो जाएगा। सुशांत ने हालांकि कभी भी अपने पिता के सामने डिप्रेशन शब्द का इस्तेमाल नहीं किया था और न ही उन्हें अपने इलाज के बारे में कुछ भी बताया था। आपको बता दें, पुलिस ने बीते दिन लगभग एक घंटे सुशांत के पिता और उनकी दो बहनों के स्टेटमेंट दर्ज किए हैं। इसके बाद पुलिस सूत्रों का मानना है कि परिवार बेहद ही सदमे में था, इसलिए उनका विस्तार से बयान लेना संभव नहीं हो पाया।
Delhi के फाइव स्टार होटल में अब होगा covid-19 मरीजों का इलाज। Delhi में बढ़ते covid-19 संक्रमण को देखते हुए सरकार ने फाइव स्टार होटल को अब covid-19 प्रभावितों के इलाज के लिए खोल दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप अब न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी स्थित होटल सूर्या को होली फैमिली हॉस्पिटल के साथ अटैच किया गया है। इसकी जानकारी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने दी है। इतना ही नहीं, उप मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उप मुख्यमंत्री दोनों ने मंगलवार को इस होटल का दौरा कर व्यवस्थाओं का निरीक्षण भी किया है। इसके अलावा सर गंगाराम अस्पताल के साथ स्टार होटल ताज मानसिंह को भी अटैच कर दिया गया है, जिसके बाद सर गंगाराम अस्पताल से गाड़ियों के माध्यम से मरीज को ताज मानसिंह होटल के कमरे तक पहुंचाया जाएगा। अस्पताल मरीजों से फीस लेगा और फिर होटल को निर्धारित दर पर प्रतिदिन का चार्ज दिया जाएगा। चीन में बने सामानों के इस्तेमाल पर रोक लगाए जाने की प्रतिक्रिया हुई शुरू। भारत चीन के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा पर चीनी सेना और भारतीय सैनिक के साथ बीते दिन अनबन की वजह से अशांति का माहौल उत्पन्न हो गया है, जिसके बाद अब confederation of all India traders ने चीनी उत्पादों को पूरी तरीके से बंद करने का आह्वान किया है, जिसके तहत कंपनी ने यह आह्वान ऐसे समय में किया है जब लद्दाख के गलवान घाटी में भारत चीन के बीच सब कुछ सही नहीं चल रहा है, जिसके लिए तीन हजार से ज्यादा उत्पादों को रेखांकित कर लिया गया है जो भारत में बनाए जाते हैं, उन्हें चीन से मंगवाने की जरूरत नहीं है। इसमें खिलौने, furnishing, fabric, textile, builder hardware, footwear, garments, kitchen का सामान, luggage, handbag, cosmetics, gift item, electronics and electrical, fashion apparel, खाद्यान्न, घड़ियां, जेम्स एंड ज्वेलरी, वस्त्र, स्टेशनरी, कागज, घरेलू वस्तुएं, furniture, lighting, health product, packaging products आदि, ऑटो पार्ट्स, दिवाली पर और होली के सामान, चश्मा वगैरह शामिल है। हवाई ईंधन की कीमत में हुई बढ़ोतरी के बाद फ्लाइट किराया बढ़ने का लगाया गया अनुमान। हवाई ईंधन की कीमत में सोलह दशमलव तीन फीसदी की बढ़ोतरी देखी गई थी, जिस पर अब हवाई यात्रियों को किराए में बढ़त का सामना करना पड़ सकता है। आपको बता दें, पेट्रोल डीजल की कीमत में लगातार हो रही बढ़ोतरी के बाद ही तेल कंपनियों ने एविएशन टरबाइन फ्यूल यानी हवाई ईंधन की कीमत में भी बढ़ोतरी करने का फैसला लिया था। तेल मार्केटिंग कंपनियों ने एविएशन टरबाइन फ्यूल की कीमत पाँच हजार नौ सौ चौरानवे दशमलव पाँच से बढ़ाकर उनचालीस हजार उनहत्तर दशमलव आठ सात रुपये प्रति किलो लीटर कर दी है। आपको बता दें, बीते एक महीने के अंदर एटीएफ की कीमतों में यह दूसरी बार बढ़ोतरी देखी गई है। इससे पहले एक जून को एटीएफ की कीमत में छप्पन दशमलव पाँच फीसदी की बढ़त देखी गई थी। जर्मनी का covid-19 ऐप बाकियों से साबित हो रहा है बेहतर। भारत समेत कई देशों में covid-19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इस पर नजर बनाए रखने के लिए कई मोबाइल ऐप्स का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। भारत में Arogya setu app पर जोर दिया गया है, तो वहीं जर्मनी में एक ऐसा ऐप बनाया गया है जिसमें यूजर की प्राइवेसी को सुरक्षित रखने का पूरा ध्यान रखा गया है। खबरों की माने तो जर्मनी का नया covid-19 ऐप बाकी सभी देशों के ऐप के बाद आया है, लेकिन इसमें यूजर के निजी डेटा को सुरक्षित रखने के मामले में सबको पीछे छोड़ दिया है। आपको बता दें, जर्मन ऐप यूजर की लोकेशन लेता ही नहीं है, बल्कि यह पता नहीं चल पाता कि कोई व्यक्ति कहाँ है और, और इस तरह से इस ऐप के माध्यम से किसी की निजी जानकारी भी साझा नहीं होती है। यह ऐप ब्लूटूथ तकनीक से चलता है और ब्लूटूथ एक ऐसा तरीका है जिससे कोई डिवाइस अपने आसपास की दूसरी डिवाइसों से डेटा का आदान प्रदान करती है। फोन एक दूसरे को थोड़ी ही देर तक सक्रिय रहने वाले पहचान क्रमांक भेजता है। इस तरह का जो भी डेटा इकट्ठा होता है वह केवल यूजर के फोन में आने वाले दो हफ्तों तक सुरक्षित रहता है। Akshay kumar ने आर्थिक परेशानी से गुजर रही रेणुका सहाने की दोस्त की मदद। बॉलीवुड एक्ट्रेस रेणुका सहाने ने अपनी दोस्त नुपुर अलंकार के आर्थिक रूप से मदद करने के लिए Akshay kumar का शुक्रिया अदा किया है। रेणुका ने पहले नुपुर के लिए मदद मांगने वाली एक पोस्ट साझा की थी, जिसमें नुपुर ने दो हजार के पीएमसी बैंक में अपनी सारी बचत को दे दी थी, जिसके बाद नुपुर को अपना और अपनी मां का देखभाल करना था क्योंकि उनकी मां की तबीयत ठीक नहीं चल रही थी और उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। इसके बाद ही रेणुका ने एक के बाद एक ट्वीट कर यह बताया कि इस अत्यंत उदार दयालु फरिश्ते के प्रति मेरी कृतज्ञता असीम और हमेशा के लिए यह फरिश्ता कोई और नहीं बल्कि सुपरस्टार Akshay kumar है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी बताया कि Akshay kumar का शुक्रिया अदा करने के बाद अक्षय ने उनसे बस यही कहा कि कृपया मुझे शुक्रिया ना करें, उनकी मां बस ठीक हो जाए, यही कामना करें। पूर्वी भारतीय क्रिकेटर लक्ष्मण शिव रामकृष्णन ने बताया Virat Kohli और Mahendra Singh Dhoni में से कौन है बेहतर कप्तान। पूर्व भारतीय क्रिकेटर लक्ष्मण शिव रामकृष्णन का मानना है कि Mahendra Singh Dhoni और Virat Kohli अपने अपने तरीके से खेलने में माहिर है। उन्होंने कहा है कि इन दोनों ने अपने तरीके से कप्तानी कर दो अलग टीम बनाई है और दोनों ही टीमों ने अपने तरीके से सफलता हासिल की है। उन्होंने आगे कहा कि Virat Kohli एक बहुत ही सक्रिय कप्तान है, यह उसमें बहुत ऊर्जा देता है और वह अभी भी बेहतर और बेहतर हो रहे हैं। कप्तान के रूप में कोहली के बारे में सबसे अच्छी बात यही है कि वह टीम को आगे से लीड करते हैं, ना वो केवल बल्ले से रन बनाते हैं बल्कि उनके पास ऊर्जा भी है। वहीं उन्होंने कहा कि Mahendra Singh Dhoni एक शांत कप्तान है, आप शायद ही Mahendra Singh Dhoni के चेहरे को कभी भी पढ़ सकते हैं और यह जानना भी मुश्किल होता है कि उनका शरीर क्या कहना चाह रहा है, लेकिन एम एस धोनी गेंदबाजों के अधिक कप्तान है जो बॉलर्स के लिए एडवांटेज है। टिकटॉक ऐप वाली कंपनी ने भारत में बंद किए दो और वीडियो ऐप। टिकटॉक की पेरेंट कंपनी के नाम से मशहूर बाइट डांस भारत में अपने लोकप्रिय दो वीडियोज ऐप को बंद करने जा रही है। बाइट डांस ने वीगो वीडियोज और वीगो लाइट ऐप को बंद करने का फैसला सुनाया है। कंपनी ने इसके लिए वीगो वीडियोज की साइट पर एक पोस्ट कर इन दोनों ऐप को बंद करने के लिए अक्टूबर के अंत में घोषणा कर दी है। एक मीडिया हाउस की रिपोर्ट के अनुसार अपने पोस्ट में बाइट डांस ने कहा है कि इस ऐप को बंद करना काफी दुखद है, लेकिन इस निर्णय के लिए किसी तरह का कोई स्पष्टीकरण देना फिलहाल सही नहीं है। अब वीवो यूजर बंद होने से पहले 30 अक्टूबर 2020 तक अपने वीडियोस को टिकटॉक पर एक्सपोर्ट कर सकते हैं। वर्तमान समय में भारत में 20 करोड़ से ज्यादा टिकटॉक यूजर्स हैं। हालांकि वीगो वीडियो और वीगो लाइट सबसे लोकप्रिय ऐप में से एक है। टिकटॉक की तरह ही वीगो वीडियोज और Bigo lite app short videos app है। इन दोनों ऐप में लिप सिंकिंग के जरिए यूजर्स वीडियो बनाते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारतीय टीम के इतिहास में सबसे सफल गेंदबाज कौन रहे हैं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।